Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हमारे किचन में क्या बनने वाला है। जी हाँ, आज हमारी किचन में बनेगी चाउमीन, जो रोड साइड मिलती है ना ठेले पर, बस वही वाली चाउमीन आज हम घर पर बनाएंगे। और कुछ टिप्स भी मैं आपको बताऊंगी कि चाउमीन को प्रॉपर तरीके से कैसे बॉईल किया जाए और सब्जियां हमारी चाउमीन के लिए कैसे काटें। तो देखिए कितनी डिलीशियस और कितनी यम्मी लग रही है हमारी चाउमीन। तो बस यही चाउमीन अब आप घर पर बनाकर किसी भी वक्त बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं ये कैसे बनती है और इसके लिए क्या-क्या सामान चाहिए। चाउमीन बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए चाउमीन। तो ये मैंने एक पैकेट चाउमीन लिया है। अब हम इसको अच्छे से उबालेंगे। तो देखिए उसके लिए मैंने कढ़ाई में पानी चढ़ा दिया था, जो गर्म हो चुका है और उबाल आने लगा है पानी में। जब पानी उबल जाए उसी स्टेज पर हमें ये चाउमीन इसके अंदर डालनी है। अच्छे से ये अंदर खुल जाएगी पूरी, अभी बंधी हुई जैसे है ना वैसी नहीं रहेगी, पूरी खुल जाएगी। और इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच नमक और इसको अच्छे से चम्मच से मिलाते हुए इसको बिल्कुल अलग-अलग, जब रेशा अलग-अलग हो जाएगा इसका, बिल्कुल थोड़े से वाइट वाइट से उसमें हो जाएंगे, तब तक हमें इसे अच्छे से पानी के अंदर रखना है। गैस हाई रखें, सिम नहीं रखनी। ये देखिए हमने अच्छे से मिला दिया नमक को सारी noodles में। और अब ये देखिए हमारे noodles जो हैं बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल खुले-खुले हो गए हैं, खिले-खिले से हो गए हैं। बस अब इसी स्टेज पर हम गैस बंद कर देंगे। दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर छोड़ देते हैं। अब हम सब्जियों की तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए ये सारी सब्जियां मैंने काट कर रख ली थी, लेकिन आपको बताने के लिए थोड़ी-थोड़ी मैंने सब्जियां बचा के रखी हैं कि हमें चाउमीन के लिए कैसे सब्जियां चॉप करनी हैं। तो ये देखिए प्याज को मैंने आधा बीच में से काट लिया था, उसके बाद इस तरह से रखकर हम इसके जूलियंस निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल पतले पतले इस तरह से हम प्याज को काट लेंगे, इतना पतला पतला। बस इसी तरह से हमें बाकी सब्जियां भी काटनी हैं। अब मैं आपको गाजर काटना बताऊंगी। ये देखिए गाजर को इस तरह से जितना लंबा हमें जूलियन चाहिए उतना लंबा इस तरह से बीच में से काट लीजिए और इसके पतले पतले इस तरह से पीसेस निकाल लीजिए। और फिर इसको ऊपर नीचे रखते हुए इस तरह, ये देखिए इस तरह से सबको सेट कर लें और हमारी काफ़ी सारी जूलियंस एक साथ निकल जाएंगी। ये देखिए इस तरह से काट लीजिए, हमारे पतले पतले गाजर के जूलियंस हमें मिल जाएंगे चाउमीन के लिए।
जितनी पतली चाउमीन होती है उतना ही पतला हमें ये इन्हें काटना है। ये देखिए, ये गाजर भी हमारी कट गई है। मैं अब मैं आपको बताऊंगी कि इसके लिए पत्ता गोभी कैसे काटें। ये मैंने एक छोटा सा फूल फूल गोभी का लिया था और उसके ये जो है ले लिया है, इसको आधा मैंने काट लिया है, आधा मैंने आपको दिखाने के लिए छोड़ दिया था। बीच का ये हार्ड पार्ट जो है इसका वो निकाल लेते हैं हम और इसको भी बिल्कुल पतले पतले इसमें निकाल लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से बिल्कुल पतला पतला हम साइड से काट लेंगे, थोड़ा सा प्रेशर डालते हुए इस तरह से। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमें सारी पत्ता गोभी काट लेनी है। इसे भी हम बॉल में रख देते हैं। और अब हम शिमला मिर्च काटेंगे। तो उसके लिए शिमला मिर्च के ये साइड्स मैंने निकाल लिए थे और बीच का हिस्सा निकाल लिया था अलग से। तो आप इस तरह से भी काट सकते हैं और इसको उल्टा करके भी काट सकते हैं। मेरे को उल्टा करके ज़्यादा सही कटता है, लगता है, तो मैं उस तरह से काटती हूँ। ये देखिए, इस तरह से काट लीजिए इसके लंबे लंबे चाउमीन की तरह। ये देखिए, इस तरह से फाइन बिल्कुल। तो बस हमारी सब्जियां कट चुकी हैं। अब हम चाउमीन बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए लेंगे हम खुले मुगी ऐसे कढ़ाई। चाउमीन बनाने का वैसे तो अलग बर्तन आता है, लेकिन अब बाहर घर में तो हम हमारे पास नहीं है अवेलेबल होता सभी के पास, तो ये इस तरह की कढ़ाई ले लें। उसमें हम डालेंगे cooking oil. आप चाहे तो मार्केट से वो वाला वॉक भी ले सकते हैं। देखिए, हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। जब तक हमने चाउमीन को ढक के रख दिया था, इसको निकाल लेते हैं। तब तक हमारा सब्जियां जो हैं सौटे होंगी, तब तक हमारी चाउमीन ठंडी हो जाएंगी। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट हमारी बॉईल हो चुकी हैं चाउमीन। अब हम इसे एक छलनी में निकाल लेंगे। इस तरह से निकाल लीजिए आराम से, गर्म है बिल्कुल, ध्यान से निकालें। और बस इस इसी स्टेज पर हम इसमें ठंडा पानी डाल देंगे ताकि जो चाउमीन का cooking प्रोसेस है वो रुक जाए, ज़्यादा ओवर कुक ना हो ये। बस दो बार इसको ठंडे पानी से इस तरह से खोल खोल के कर लें। ये देखिए, अभी गर्म है तो ठंडा पानी और डाल दें इसमें। बस ये हमारी अच्छे से पानी निचुड़ चुका है इनका। अब हम इसमें दो तीन चम्मच कोई ऑयल के डाल देंगे ताकि ये आपस में चिपके ना, और मिला लेते हैं इसको अच्छी तरह से, एक दूसरे के साथ चिपके ना ये। जब तक हमने चाउमीन को वॉश किया तब तक हम हमारा तेल गर्म हो गया। अब हम इसमें डालेंगे ginger garlic बारीक चॉप किया हुआ। अच्छे से भून लेते हैं इसे।
लहसुन भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे स्लाइस किए हुए प्याज, पत्ता गोभी और गाजर, ये शिमला मिर्च। बस इनको हम अब हाई फ्लेम पे सौटे करेंगे, अच्छे से मिक्स करते हुए लगातार चलाते रहें और दो मिनट के लिए इसे सौटे कर लें सारी सब्जियों को। हम इसमें डालेंगे हरी मिर्चें, दो बारीक कटी हुई। तीखा कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मिला लें इसको अच्छे से। हमारी सब्जियां बिल्कुल अच्छे से सौते हो चुकी हैं। अब हम इसमें अपने बॉईल किए हुए noodles ऐड कर देंगे और इसको हल्के हाथों से सारी सब्जी को noodles के साथ मिला देते हैं। ये देखिए कैसे खिली खिली noodles हैं हमारी। अब हम इसमें अपने कुछ सॉसेस डालेंगे। ये मैंने डेढ़ चम्मच सोया सॉस डाली है, dark soya sauce, और डेढ़ चम्मच ही मैंने चिली सॉस डाली डाली है, red chilli sauce है ये, और एक चम्मच सिरका और दो चम्मच ये green chilli sauce डाली है। इसको अच्छे से मिला देते हैं सारे को चाउमीन के अंदर, हल्के हाथों से ऐसे अच्छे अच्छे से हल्के हल्के से उठाते हुए। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने जब चाउमीन को बॉईल किया था तब भी डाली थी, तो इसीलिए ये बस चाउमीन बनकर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। बस ये चाउमीन हमारी रेडी है बिल्कुल खाने के लिए। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए हमारी चाउमीन कितनी यम्मी लग रही है। तो जो मार्केट में है बनाते हैं जो, वो अजीनोमोटो डालते हैं चाउमीन में, जो हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। तो इसीलिए इस तरह से घर पर हेल्दी चाउमीन बनाएं और इंजॉय करें। चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने प्लेट ली है, उसमें हम चाउमीन को डाल देते हैं और गर्मा गर्म सर्व करेंगे इसे। ये लीजिए हमारी चाउमीन बनकर बिल्कुल तैयार है। इंजॉय कीजिए इसे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you for watching. Bye.